Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भूगोल के मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस के विषय में, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर क्वेश्चन में आपको डिटेल बताता चलूंगा। सो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके साथ ही यदि आप इस वीडियो की pdf प्राप्त करना चाहते हैं और ऑडियो नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ पर जाकर आप telegram join कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी pdf एक साथ मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, खट्टे फलों की कृषि निम्नलिखित में से किस प्रकार की कृषि के अंतर्गत आती है? आपके ऑप्शन है रोपड़ कृषि, मिश्रित कृषि, भूमध्यसागरीय कृषि, सहकारी कृषि। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि खट्टे फलों की कृषि जो है वो किसके अंतर्गत आती है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, भूमध्यसागरीय कृषि। तो खट्टे फलों की कृषि भूमध्यसागरीय कृषि के अंतर्गत आती है। ये जो आप वर्ल्ड मैप में देख रहे हैं ये वाला पोर्शन, ये भूमध्य सागर है और इसके आसपास जो भी कृषि की जाती है वो भूमध्यसागरीय कृषि के नाम से जानी जाती है। और इसी के आसपास, भूमध्य सागर के आसपास जो जलवायु पाई जाती है उसी के अकॉर्डिंग अमेरिका का कुछ भाग भूमध्यसागरीय कृषि के अंतर्गत आता है और ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी भाग भी भूमध्यसागरीय कृषि के अंतर्गत जाना जाता है। और अगर हम भूमध्य सागर की बात करें तो भूमध्य सागर के आसपास की जो कृषि होती है वो खट्टे फलों के लिए जानी जाती है और यहाँ मुख्यतः अंगूर की खेती की जाती है और उच्च किस्म के अंगूर उगाए जाते हैं जिनसे उच्च गुणवत्ता वाली मदिरा यानी कि शराब का उत्पादन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन क्षेत्रों में बहुत ही सीमित प्राकृतिक वनस्पति मिलती है। यहाँ केवल काई, लाइकेन एवं छोटी झाड़ियाँ पाई जाती हैं। ये काल्पनिक ये अल्पकालिक ग्रीष्म ऋतु के दौरान विकसित होती हैं। उपरोक्त विशेषताएं किस क्षेत्र के संदर्भ में कही गई हैं? तो आपको बताना है कि जो उपरोक्त ये विशेषताएं बताई गई हैं वो किसके संबंध में बताई गई हैं। आपके ऑप्शन है भूमध्यसागरीय क्षेत्र, ध्रुवीय क्षेत्र, उष्ण मरुस्थलीय क्षेत्र, शीत मरुस्थलीय क्षेत्र। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, ध्रुवीय क्षेत्र। ये सारी विशेषताएं ध्रुवीय क्षेत्र से संबंधित हैं, यानी कि ये सभी वनस्पतियां जैसे काई हो गई, लाइकेन हो गई, छोटी झाड़ियां हो गई, ये ध्रुवीय क्षेत्र में पाई जाती हैं। ये जो आप वर्ल्ड मैप में देख रहे हैं, ये येलो पोर्शन जो दिख रहा है आपका, ये ध्रुवीय क्षेत्र है। ये यूरोप और एशिया का ध्रुवीय क्षेत्र है। और अगर हम इधर बात करें तो ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का ध्रुवीय क्षेत्र है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्ड घास के मैदान के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। इसके पश्चिम में कालाहारी मरुस्थल स्थित है। जायरे एवं इसकी सहायक नदियां इस प्रदेश को सिंचित करती हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। तो आपको बताना है वेल्ड घास से संबंधित ये जो दो कथन दिए हुए हैं इनमें से कौन से सही हैं। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, केवल एक, यानी कि ये वाला जो फर्स्ट स्टेटमेंट है या कथन है वो वाला सही है, बाकी सेकंड वाला गलत है। कैसे? तो वेल्ड घास के मैदान पाए जाते हैं दक्षिण अफ्रीका में, यानी कि कहीं यहाँ पर। और अगर हम कालाहारी मरुस्थल की बात करें तो कालाहारी मरुस्थल यहाँ पर स्थित है और वेल्ड घास के मैदान यहाँ पर स्थित हैं। तो इस और अगर हम नदियों की बात करें तो वेल्ड घास के मैदान ऑरेंज नदी और लिम्पोपो नदी के बीच में स्थित हैं। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं ये लिम्पोपो रिवर है और ये ऑरेंज रिवर है और वेल्ड घास के मैदान यहाँ पर स्थित हैं और यहाँ पे कालाहारी मरुस्थल है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लेक किलर किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है क्षारीय वर्षा, अम्लीय वर्षा, मूसलाधार वर्षा, साधारण वर्षा। तो आपको करेक्ट आंसर बताना है कि लेक किलर किसे कहा जाता है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, अम्ल वर्षा। अम्ल वर्षा को लेक किलर कहा जाता है। अम्लीय वर्षा होती कैसे है? जो हमारे शहरों में बड़े-बड़े कारखाने और बड़े-बड़े उद्योग लगे होते हैं उनसे हानिकारक गैसें जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू और इसके साथ ही नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एन ओ टू, ये गैसें जो निकलती हैं, ये गैसें जब वायुमंडल में ऊपर की ओर जाती हैं तो ऊपर जो जल के बादल होते हैं उनके साथ जल से संयोग करके नाइट्रोजन ऑक्साइड नाइट्रिक एसिड का निर्माण करती है और सल्फर डाइऑक्साइड जल के साथ मिलकर सल्फ्यूरिक एसिड का निर्माण करती है, जो कि बारिश के रूप में नीचे आते हैं। क्योंकि ये दोनों एसिडिक होते हैं इसलिए जब नीचे आते हैं तो जल के साथ अम्लीय वर्षा कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन अयस्क नहीं है? आपके ऑप्शन है कैल्कोपायराइट, सफेराइट, सिनेबार, एंडेसाइट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि इन चार में से कौन अयस्क नहीं है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number D, andesite. Andesite अयस्क नहीं बल्कि रॉक है। चलिए, रॉक यानी कि सैल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का पहला विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र है विशाखापट्टनम विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र, कांडला विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र, नोएडा विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र, कोचीन विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र। तो भारत का पहला विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र कौन सा ये आपको बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, कांडला विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र। ये जो आप मैप में देख रहे हैं ये वाला पोर्शन, ये कांडला बंदरगाह है और इसी को विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र घोषित किया गया था और ये गुजरात राज्य में स्थित है। विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र की अगर हम बात करें तो निर्यात को बढ़ावा देने के लिए विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र की स्थापना 2005 में की गई थी और भारत का पहला विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र तो यही है कांडला, जो कि गुजरात राज्य में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत यूरोप के किस देश से, यानी कि यूरोप के किस देश में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी, इटली। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, इंग्लैंड। यानी कि औद्योगिक क्रांति की शुरुआत यूरोप में सबसे पहले इंग्लैंड से हुई थी। ये जो आप वर्ल्ड मैप में देख रहे हैं ये यूरोप में छोटा सा भाग है यूनाइटेड किंगडम यानी कि इंग्लैंड का, यहीं से औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्लेट विवर्तन की क्या है? प्लेट विवर्तन की यानी कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी क्या है? महाद्वीपों को आधार देने वाली सतहों की सक्रियता, ज्वालामुखी से विस्फोट, हिमालयी क्षेत्र में भूमि अपरदन हेतु एक शब्द, छत्तीसगढ़ से झारखंड वाला क्षेत्र, उच्च रेलवे घनत्व वाला। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि प्लेट विवर्तन की या प्लेट टेक्टोनिक क्या है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, महाद्वीपों को आधार देने वाली सतहों की सक्रियता।
ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये एक प्लेट है पृथ्वी की, यानी कि क्रस्ट की एक प्लेट है, इसे हम ओशियानिक क्रस्ट कहते हैं और ये ऊपर कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होती है। ओशियानिक क्रस्ट की डेंसिटी काफ़ी अधिक होती है जबकि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की घनत्व या डेंसिटी कम होती है, इसलिए कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो होती है वो ओशियानिक क्रस्ट के ऊपर चढ़ती जाती है और ये ओशियानिक क्रस्ट नीचे सबडक्ट होती जाती है, यानी कि नीचे पृथ्वी में एस्थेनोस्फीयर में चली जाती है और पिघल के रॉक बन जाती है। इसी प्रक्रिया के द्वारा ही हिमालय का निर्माण हुआ है। जो आप पर्वत देख रहे हैं इसी प्रक्रिया के द्वारा ही हिमालय का निर्माण हुआ। ये जो इंडियन प्लेट है ये ट्रैवल करके गई है यूरेशियन प्लेट की तरफ, ये यूरेशियन प्लेट है और जब इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट की ओर चल रही थी तो जब ये यूरेशियन प्लेट से टकराई तो यूरेशियन प्लेट की डेंसिटी काफ़ी अधिक थी और इंडियन प्लेट की डेंसिटी काफ़ी कम थी, इसलिए इंडियन प्लेट जो है यूरेशियन प्लेट के ऊपर चढ़ती चली गई और यूरेशियन प्लेट नीचे सबडक्ट होती चली गई। तो इंडियन प्लेट का जो ये वाला हिस्सा था ये ऊपर उठता चला गया और यही यहाँ पे हिमालय का निर्माण होता चला गया। तो ये पूरी थ्योरी है प्लेट टेक्टोनिक की, यानी कि प्लेट विवर्तनिकी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा नवीकरण, नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन नहीं है? तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। आपके ऑप्शन है जल, वायु, सौर, कोयला। तो इसमें से आपको नवीकरणीय ऊर्जा का संसाधन जो नहीं है वो बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, कोयला। कोयला नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन नहीं है। कोयला एक परंपरागत ऊर्जा संसाधन है। नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन की अगर हम बात करें तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पन ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस एवं बायोडीजल, ये सभी नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक है। आपके ऑप्शन है भारत, पाकिस्तान, चीन, बर्मा। तो आपको बताना है कि विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, चीन। चीन विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और भारत दूसरे स्थान पर है। अगर हम चावल उत्पादक देशों की बात करें, ट्रिक की बात करें तो ट्रिक है सी बी आई. सी यानी कि चाइना, बी यानी कि भारत, आई यानी कि इंडोनेशिया। ये टॉप थ्री चावल उत्पादक देश हैं। और अगर हम वर्ल्ड मैप में बात करें तो ये चाइना है जो कि एशिया महाद्वीप में स्थित है और ये अपना इंडिया है। चाइना की राजधानी है बीजिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरीफ और रबी से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ठीक नहीं है? तो आपको बताना है जो भी ये ऑप्शन दिए हैं इसमें से कौन सा सही नहीं है। तो इसमें आपके ऑप्शन है खरीफ महीना वर्षा ऋतु के प्रारंभ में आता है और बसंत ऋतु के अंत में फसल काटी जाती है। नेक्स्ट है, खरीफ महीना वर्षा ऋतु के प्रारंभ में आता है और शरद ऋतु में फसल काटी जाती है। नेक्स्ट है, रबी महीना वर्षा के बाद शरद ऋतु में आरंभ होता है और बसंत ऋतु के अंत में फसल काटी जाती है। ऑप्शन नंबर डी है, खरीफ के मुख्य धान हैं चावल, बाजरा, पटसन और मक्का और कपास। रबी के अप्रधान धान्य हैं, यानी कि रबी के मुख्य फसलें, अप्रधान मुख्य फसलें हैं गेहूं, चना और अलसी। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि रबी और खरीफ से संबंधित कौन सही नहीं है।
तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ए स्टेटमेंट या ऑप्शन जो दे रखा है ये सही नहीं है। बाकी तीनों रबी और खरीफ के फसल के हिसाब से सही हैं, क्योंकि खरीफ महीना वर्षा ऋतु के प्रारंभ में नहीं आता है बल्कि वर्षा ऋतु में आता है, बल्कि और शरद ऋतु में फसल काट ली जाती है। तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया, यानी कि ऑप्शन आपका सही होता है ऑप्शन नंबर ए। अगर हम खरीफ फसलों की बात करें तो खरीफ फसलों में मुख्यतः कपास, मक्का, मूंगफली, सोयाबीन और गेहूं आते हैं, सॉरी धान आते हैं। और अगर हम रबी में बात करें तो अभी मुख्य फसल है गेहूं, सरसों, मटर और चने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के ध्रुव पूर्व और पश्चिम छोरों में समय का अंतर कितना है? यानी कि आपको बताना है कि भारत के पूर्वी छोर और पश्चिमी छोर के बीच में टाइम डिफरेंस कितना है, समय का अंतराल कितना है, ये आपको बताना है। तो आपके ऑप्शन है एक घंटा तीस मिनट, दो घंटा पंद्रह मिनट, दो घंटा तीन घंटा पैंतालीस मिनट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, दो घंटा। यानी कि भारत के पूर्वी छोर और पश्चिमी छोर में दो घंटे का डिफरेंस है। और भारत का पूर्वी छोर है कौन सा? भारत का पूर्वी छोर को कह जो है वो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, किबिथू। किबिथू जो भारत का पूर्वी छोर है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और गौर, गौर माता या गौर मोता ये आपका गुजरात राज्य में स्थित है, जो कि पश्चिमी छोर है भारत का। अगर हम उत्तरी छोर की बात करें तो उत्तरी छोर ये आपका स्थित है जम्मू कश्मीर में। और इसकी अगर हम इसके अगर नाम की बात करें तो इसे कहते हैं इंदिरा काल। और अगर हम दक्षिणी छोर की बात करें तो मुख्य भूमि का दक्षिणी छोर है कन्याकुमारी। और अगर हम मुख्य भूमि से दूर या अंडमान निकोबार में जो भारत के मेनलैंड से दूर है उसकी बात करें तो उसे इंदिरा पॉइंट कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा जिला बीरभूम जिले के उत्तर में स्थित है? आपके ऑप्शन है मिदनापुर, बांकुरा, मालदा, पुरुलिया। तो अगर हम बीरभूम जिले की बात करें तो बीरभूम ये जिले जो है, ये जिले बात हो रही है वेस्ट बंगाल के, यानी कि पश्चिम बंगाल के जिलों की बात हो रही है। तो आपको बताना है कि कौन सा जिला बीरभूम जिले के उत्तर में स्थित है। तो अगर हम बीरभूम जिले की बात करें तो ये सात नंबर जो आपको दिख रहा है ये पश्चिम बंगाल का बीरभूम जिला है। और अगर हम इसके उत्तर में बात करें तो उत्तर में ये छः नंबर है और छः नंबर ये यानी कि मालदा। तो बीरभूम जिले के उत्तर में मालदा जिला स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राकृतिक बांध जो उच्च घाटी में पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है उच्च किनारा, तटबंध, बांध, कटक। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, तटबंध। प्राकृतिक बांधों को जो उच्च घाटी के किनार घाटी में पाए जाते हैं तटबंध कहलाते हैं।
भारत में शिव समुद्रम बांध जो है प्रथम बांध है जिसमें बिजली उत्पादन शुरू हुआ, जो कि 1904 में शुरू किया गया था। अब भारत में अगर बिजली उत्पादन की बात करें तो भारत में लगभग 24% बिजली पानी से बनाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तो इसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है सूर्योच्च, अपसौर, सायन, नक्षत्र। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है कि जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है अपसौर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। सूर्य से अधिकतम दूरी को अपसौर कहा जाता है और यह 4 जुलाई को होती है, यानी कि सूर्य से पृथ्वी 4 जुलाई को अधिकतम दूरी पर होती है और इसे अपसौर या एफेलियन कहा जाता है। अगर हम न्यूनतम दूरी की बात करें तो सूर्य से पृथ्वी की न्यूनतम दूरी 3 जनवरी को होती है और इसे उपसौर या पेरीहेलियन कहा जाता है। सो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। यदि वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिए। इसके साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपनी तैयारी बेहतर ढंग से कर सकें। इसके साथ ही यदि आप इस वीडियो की नोट इस वीडियो की pdf फाइल या ऑडियो नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप telegram join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you.